दोस्तों, वेब डेवलपमेंट के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे html और css की मदद से TimeTable फॉर्मेट डिजाइन करना। नॉर्मली ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो कि हमने क्लास सिक्स के लिए एक TimeTable डिजाइन किया हुआ है, जिसमें कुछ डेज हमने मेंशन किए हैं, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, और यहाँ पे टाइम दिए हुए हैं हमने कि आठ से नौ बजे में ये वाला पीरियड लगेगा, नौ से दस में ये, दस से ग्यारह में ये, ग्यारह से बारह, बारह से एक, इस तरीके से हमने पूरा फॉर्मेट रेडी किया हुआ है। और मैं आपको बता दूं कि ये बहुत ही सिंपल होने वाला है। मतलब अगर आप practical प्रैक्टिस करना चाह रहे हो html की, css लैंग्वेज की, सो ये एक one of the best practical है प्रैक्टिस करने के लिए। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि वीडियो आपके लिए फुल ऑफ इंफॉर्मेशन होने वाला है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ जाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां पे हमने बेसिक सेट ऑफ टैग्स लिखे हुए हैं, जैसे कि html, हेड और बॉडी। और साथ ही यहाँ पे हमने लिंक किया हुआ है हमारी जो css फाइल है avd.css, इसको हमने लिंक किया है लिंक रिलेशन स्टाइल शीट और हाइपरलिंक रेफरेंस के थ्रू हमने फाइल नेम डॉट css यहाँ पे लिखा हुआ है। अब इसका यूज हम अपने TimeTable को डिजाइन करते टाइम में करेंगे। फिलहाल यहाँ पे आते हैं बॉडी टैग के अंदर, और सबसे पहली टर्म कि आपको ये चीज अच्छे से पता होगी कि ये जो हम TimeTable डिजाइन करने वाले हैं, इसमें हम यूज करने वाले हैं टेबल कॉन्सेप्ट को। आई होप कि आपको टेबल रिलेटेड टर्म्स अच्छे से पता होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट है तो प्लेलिस्ट में टेबल रिलेटेड ट्यूटोरियल अवेलेबल है, तो आप उसे देखना चाहो तो देख सकते हो। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं यहाँ पे टेबल से। तो हमने यहाँ पे लिखा टेबल और टेबल टैग को क्लोज किया। इसमें दो चीजें होती है, एक होता है टेबल रो और एक होता है टेबल हेडिंग या टेबल डेटा। अब यहाँ पे अगर मैं इस टेबल की बात करूं तो इसमें टोटल कितने रोज हैं। सबसे पहला रो है देखो ये जो जिसमें हमने लिखा है क्लास सिक्स TimeTable, दूसरा रो है ये डे वाला, तीसरा रो है ये एट टू नाइन, फिर चौथा nine to ten, ten to eleven. तो अगर हम इन सबको काउंट करें तो टोटली कितने रोज है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। तो टोटल रोज कितने हैं इसमें, आठ। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने लिखा टी आर, ये हो गया पहला रो। अब ये पहला रो किसके लिए है, क्लास सिक्स TimeTable के लिए। इसी तरीके से हमें टोटल कितने रोज चाहिए, आठ। तो हमने इसको कॉपी किया, यहाँ पे आए, हमने किया पेस्ट, ये हुआ दो बार, फिर हमने किया पेस्ट, फिर हमने किया पेस्ट, फिर हमने किया पेस्ट। इसी तरीके से हम इसको आठ बार पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जितने भी रोज हैं उसके हिसाब से हमने यहाँ पे टोटल रोज ले लिए एक ही बार में, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं पहले रो की, जिसमें हमने क्या लिखा है, क्लास सिक्स TimeTable. तो हम यहाँ पे लेते हैं टी एच, टी एच का मतलब क्या हुआ, टेबल हेडिंग। हमने यहाँ पे लिखा क्लास सिक्स TimeTable, ठीक है, ये हमने लिखा और टी एच टैग को क्लोज किया। अब नॉर्मली जैसे हम इसको रिलोड करते हैं तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि कुछ खास आउटपुट नहीं आ रहा, सिर्फ यहाँ लिखा रहा है क्लास सिक्स TimeTable.
तो सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें यहाँ पे टेबल की जो बॉर्डर्स होती है उसको मेंशन करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे बॉर्डर इक्वल एन, ठीक है, बस इतना लिखना है। कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए और कर दिया रिलोड। तो रिलोड करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि इस तरीके से क्लास सिक्स TimeTable आ गया। इसके बाद बात करते हैं दूसरे रो की। तो यहाँ पे है day, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. तो टोटल अगर हम इस रो में कॉलम्स की बात करें तो कितने कॉलम है, एक है डे का कॉलम, एक है मंडे, एक है ट्यूसडे, वेंसडे, एक दो तीन चार पांच छह सात, मतलब इस रो में टोटल कितना डेटा आने वाला है, सात। तो हम यहाँ पे आएंगे और हमने यहाँ पे लिखा टी एच, ठीक है। सबसे पहले टी एच में क्या लिखा हमने, डे। इसके बाद दूसरा टी एच हमने लिया, इसमें हमने लिख दिया मंडे। फिर हमने लिया टी एच, इसमें हमने लिख दिया ट्यूसडे। फिर अगले टी एच में हमने लिख दिया वेंसडे, और फिर हमने टी एच लिया, यहाँ पे डाल दिया सैटरडे, ठीक है। और यहाँ पे कंट्रोल एस करेंगे हम इसको और एक बार हम आउटपुट चेक करेंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे आउटपुट चेक करता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे कि जितने भी हमने यहाँ पे टी एच लिए यानी टेबल हेडिंग्स लिए वो यहाँ पे आ गए। लेकिन ऊपर वाले को आप नोटिस करो, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक ही टी एच लिया, पूरे रो में सिर्फ एक ही टी एच है, तो ये पहले वाले के प्लेस पे आ रहा है, पूरा एरिया कवर नहीं कर रहा। तो इसके लिए एक टर्म होता है रो स्पैन और कॉलम स्पैन। जब आपको कॉलम्स को इस तरीके से मर्ज करना है तो हम यूज करते हैं कॉल स्पैन। तो हमने क्या यहाँ पे कॉल स्पैन, और हम बोल रहे हैं कि ये जो टी एच है वो कितने कॉलम्स की जगह ले रहा है। तो टोटल कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो ये सात की जगह ले रहा है, तो हमने लिखा यहाँ पे सेवन और डबल कोट्स को क्लोज किया, यहाँ पे आएंगे और कर दिया रिलोड। तो जैसे मैं इसे रिलोड करूंगा आप देखोगे इसने पूरे की जगह यहाँ पे ले ली है। सो आई होप कि ये टर्म भी क्लियर हो गया होगा। अब हमें नेक्स्ट टर्म क्या लिखना है यहाँ पे, English, Hindi, math, lunch, science, SSD, ये टर्म्स अप्लाई करना है। तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, आता हूँ दूसरे वाले रो में। पहले रो का तो डेटा हमने निपटा दिया ये वाला, अब आते हैं दूसरे रो में, यहाँ पे आए और यहाँ पे हमने लिया टीडी। टीडी मतलब हुआ टेबल डेटा। ये आप अगर नोटिस करो कि जो टीएस के थ्रू लिया है वो थोड़ा बोल्ड में आ रहा है, और ये जो है ये है टीडी, वो आता है नॉर्मल में। तो हमने यहाँ पे लिखा सिंपली इंग्लिश और टीडी को क्लोज किया। इसको हमें टोटल कितनी बार चाहिए, एक दो तीन चार पांच छह सात, दो चार छह, टोटल हमें चाहिए छह बार। तो हम इसे कंट्रोल डी कर लेते हैं, चार पांच छह, और एक चाहिए हमें डे के लिए, तो ये आ गया। और यहाँ पे हम इसको चेंज कर देंगे टाइम को, हमने यहाँ पे डाला zero eight two zero nine A M, ये लिख दिया। कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आएंगे रिलोड करेंगे तो आप देखोगे ये वाला भी सेक्शन यहाँ पे अप्लाई हो गया है। अब आते हैं नेक्स्ट टर्म में जो कि है हिंदी। तो फिर यहाँ पे आएंगे, दोबारा से क्या करना है, सिंपली हमने डाला है टीडी और यहाँ पे हम लिखेंगे हिंदी, टीडी को किया क्लोज, कंट्रोल डी कर देंगे कितनी बार, सात बार। और पहले वाले को हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद zero nine to ten A M, यही सेम चीज करनी है हमें मैथ के लिए। इसके बाद आएंगे चौथे वाले रो में, यहाँ पे भी हम चेंज कर देंगे, तो हमने लिखा टीडी और हमने डाल दिया लंच, टीडी को किया क्लोज। दोबारा से सात बार अप्लाई करेंगे और ऊपर वाले को हमने यहाँ पे चेंज किया और हम यहाँ पे लिख देंगे क्या, टाइम।
तो नॉर्मली यहाँ पे सारा डेटा हमने फिल आउट कर दिया है, लेकिन अगर हम बात करें जो 12 से 1 पीएम का टाइम है और 1 से 2 पीएम का टाइम है, उसमें हमने जो सब्जेक्ट लेने हैं वो है कंप्यूटर, संस्कृत, पीटी और जीके। तो इसको हम यहाँ पे चेंज कर देते हैं। हम यहाँ पे आते हैं तीसरे वाले टर्म में, इसको हमने क्या कर दिया, हमने कर दिया कंप्यूटर, और इस वाले को भी हम कर देंगे कंप्यूटर इस तरीके से सिंपल। और लास्ट वाला जो टर्म है इसको हमने कर दिया संस्कृत, तो ये हमने इसको डेटा को चेंज कर दिया। सेम यहाँ पे आएंगे, हमने इसको किया जीके, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और हमने यहाँ पे डाल दिया जीके। सेम यहाँ पे भी जो ये एसएसटी वाला लास्ट वाला पोर्शन है इसको किया जीके, और इस वाले टर्म को यहाँ पे कट करके हम कर देंगे पीटी। अब हमारा कंप्लीटली डेटा यहाँ पे रेडी हो गया है। नॉर्मली आप ऑन स्क्रीन देख पा रहे हो कि हमने यहाँ पे कंप्लीटली डेटा यहाँ पे रेडी कर दिया है। अब जो इसमें मेन टर्म है वो है एडिटिंग पोर्शन, जो कि है CSS. और अगर मैं बात करूं इस टाइम टेबल को क्रिएट करने तक का, अभी तक का जो सफर है, इसमें हमने कुछ भी हार्ड टर्म अप्लाई नहीं करा है। सिंपली हमने एक टेबल लिया और टेबल में हमें जितने रोज की जरूरत है उन रोज को हमने एक ही बार में ले लिया। उसके बाद ही पहला टीएच लिया। टीएच में आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमें इसे सात कॉलम्स के लिए मर्ज करना था, तो यहाँ हमने कॉल स्पैन सेवन डाल दिया, जिसकी वजह से ये जो क्लास सिक्स टाइम टेबल है ये सात कॉलम्स की जगह ले रहा है। इसके बाद पहले वाले में हमें थोड़ा बोल्ड चाहिए था, इसलिए हमने टीएच यूज किया, और बाकी सब में हमें नॉर्मल चाहिए था, इसलिए हमने टीडी यूज किया। अब आते हैं CSS वाले पोर्शन पे, यहाँ पे सिंपल। तो सबसे पहले हम एडिट कर लेते हैं टेबल को, जो कि पूरा टेबल है। हम यहाँ पे आएंगे, अब देखो इसमें दो दो बॉर्डर आ रहे हैं, पहला थोड़ा पीछे में एक बॉर्डर आ रहा है, फिर आगे में आ रहा है। तो हम चाह रहे हैं सिंपल एक ही बॉर्डर आए, तो यहाँ पे हमने किया बॉर्डर कोलैप्स, और इसके आगे आपको लिखना है कोलैप्स, कंट्रोल एस करना है, यहाँ पे आना है और कर देना है रिलोड। आप जैसे ही रिलोड करोगे आप देखोगे कि यहाँ पे जो दो दो आउटलाइनिंग आ रही थी वो यहाँ से हट गई है। इसके बाद नेक्स्ट टर्म पे आते हैं, वो है बॉर्डर की विड्थ। तो बॉर्डर की जो विड्थ है वो हम कर देते हैं हंड्रेड परसेंट कि स्क्रीन साइज के हिसाब से हंड्रेड परसेंट एरिया ये कवर करे। इसके बाद हाइट की बात कर लेते हैं, तो हाइट मैंने बोल दिया सिक्सटी परसेंट हाइट लेना चाहिए ये। और जो इसका टेक्स्ट अलाइन है, जितने भी इसमें टेक्स्ट लिखे हुए हैं, कोई लेफ्ट में आ रहा है कोई कहीं आ रहा है, तो सब बिल्कुल प्रॉपर मैनर में सेंटर में आए। हमने इतना किया, यहाँ पे आएंगे और रिलोड कर देंगे। जैसे मैं रिलोड करूंगा आप देखोगे इसका इंटरफेस काफी ज्यादा बेटर हो गया है पहले से। अब इसके बाद अगर हम प्रीव्यू को देखें तो जो हमारा पहला वाला यहाँ पे रो है, सबसे पहला रो जो ऊपर वाला रो है, इसका कलर ग्रीन है, टेक्स्ट कलर व्हाइट है, दूसरे वाले का येलो है और जो फॉन्ट वेट है वो बोल्ड है। तो अभी हमें पहले वाले रो और दूसरे वाले रो को एडिट करना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आते हैं, पहला रो कौन सा, ये वाला। तो इसको हम एक अलग नाम दे देते हैं, तो हमने बोला क्लास ए, इसको हमने क्या नाम दे दिया, क्लास ए। और दूसरे वाले रो को हमने नाम दे दिया क्लास बी, कुछ इस तरीके से। फिर यहाँ पे आएंगे, आने के बाद सिंपल जब हम क्लास के थ्रू किसी को नाम देते हैं तो डॉट से हम उसे इंडिकेट करते हैं। तो हमने डॉट ए किया यहाँ पे। इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ बैकग्राउंड कलर डार्क ग्रीन, ठीक है। और जो इसका कलर है वो हमने कर दिया व्हाइट, और इसके साथ जो इसका फॉन्ट साइज है वो मैं कर देता हूँ 25 px। कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आते हैं, प्रीव्यू चेक करते हैं, तो आप देखोगे प्रीव्यू इस पे अप्लाई हो गया है। इसके बाद इसी को कॉपी कर लेता हूं मैं, यहाँ पे नीचे आते हैं और कंट्रोल वी किया। अब मैं एडिट कर रहा हूँ जो दूसरा वाला रो है, यानी कि ये वाला रो, तो इसको एडिट करने के लिए हमने दिया डॉट बी, बैकग्राउंड कलर हमने दे दिया यहाँ पे येलो, फॉन्ट साइज हम दे देते हैं अठारह, अठारह या सोलह दे सकते हैं, ज्यादा बेटर रहेगा। और कलर तो इसका बाय डिफॉल्ट ब्लैक ही रखना है हमें। इतना करने के बाद कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे, रिलोड कर देंगे, तो ये वाला फॉर्मेट भी इस पे अप्लाई हो गया है। इसके बाद जो लंच वाला सेक्शन है ये मैं चाहता हूँ थोड़ा अलग यहाँ पे लुक रिप्रेजेंट करे, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली आएंगे यहाँ abc.html में, और ये जो लंच वाला पोर्शन है, कहाँ है लंच वाला पोर्शन, ये ये वाला टीआर, तो इसको नाम दे देते हैं क्लास इक्वल सी। फिर यहाँ पे आएंगे और हम यहाँ पे आते हैं, हमने यहाँ पे लिखा dot C, curly bracket on curly bracket close, यहाँ पे आएंगे और इसका जो फॉन्ट वेट है वो हम कर देंगे बोल्ड। कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए, रिलोड कर दिया। अब इसके बाद आता है हमारा लास्ट टर्म जो कि है इस पूरे पे कलर अप्लाई करना। तो इसके लिए हम यहाँ पे आते हैं और हम यहाँ पे कौन सा कलर अप्लाई करें, हमने किया background colour light yellow, control S करते हैं, यहाँ पे आते हैं, रिलोड कर देते हैं, तो ये कलर इस पे अप्लाई हो गया। और अब मैं इसे बड़ा करके आपको शो करता हूँ, तो आप देखेंगे कि बिल्कुल वही फॉर्मेट जो मैंने आपको पहले दिखाया था वो हमने बड़ी आसानी से यहाँ पे रेडी कर लिया है। अभी ये जितने भी चीजें हैं वो मैं आपको बता बता के कर रहा था, इसलिए थोड़ा और ज्यादा टाइम लग गया। अदरवाइज आप देखोगे कि हमने CSS का भी कुछ खास इसमें बर्डन पोर्शन अप्लाई नहीं किया। Simply border collapse, width, height ये सब अपने हिसाब से मेंशन कर दिया। जिस रो को हमें पार्टिकुलरली एडिट करना था, जैसे पहला रो, दूसरा रो और एक लंच वाला रो, तो उसके लिए हमने यहाँ पे dot A dot B dot C यानी क्लास के थ्रू उसे टारगेट किया और उसे एडिट कर लिया। और सिंपली यहाँ पे हमने एक सिंपल टेबल कंस्ट्रक्ट किया जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। आशा करता हूँ दोस्तों टाइम टेबल आप कैसे क्रिएट करोगे ये पोर्शन आपको अच्छे से क्लियर हो गया हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.